Scotland vs New Zealand. दोस्तों इन दोनों का ना टी ट्वेंटी मैच होने वाला, जो पहला टी ट्वेंटी मैच है वेडनेसडे 27 जुलाई इंडिया टाइम अनुसार 7:30 पीएम से आप इसका लाइव एक्शन देख सकते हैं। दोस्तों अगर हम यहाँ पे न्यूजीलैंड की बात करें तो पिछले कुछ टाइम से ना टी ट्वेंटी में चाहे बड़ी टीमें आए चाहे छोटी टीमें आए, सबको बोल रहे हैं कि तुम ना हमसे जीत ना पाओगे, क्योंकि हम टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का फाइनल हार गए, तब से ना हम बहुत गुस्से में, यार फाइनल कैसे हार गए, इसलिए जो भी आएगा सबको हराते जाएंगे। लेकिन स्कॉटलैंड कहता है भैया मेरे घर में आए हो, मेहमान हो, मेहमान की तरह रहो, क्योंकि मैं अपने घर में बहुत अच्छी परफॉर्मेंस करता हूँ, अच्छी अच्छी टीमों को ना पानी पिला के भेज देता हूँ, तो हम आपको भी देख लेंगे, क्योंकि हम पूरी तरह से तैयार हैं और जीतने की कोशिश करेंगे। लेकिन आपको पता है जीतेगा कोई एक, चाहे स्कॉटलैंड जीते या फिर न्यूजीलैंड, एक कोई हार जाएगा। तो कौन जीतेगा कौन हारेगा जानना है तो पूरी वीडियो बिना स्किप करे हुए देख डालें, आपको पता चल जाएगा। तो चलो फिर जल्दी से वीडियो को स्टार्ट ही कर लेते हैं। लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक नहीं किया कर दो लाइक, क्योंकि आप लाइक करते थे यहाँ दिल पे बात लगती है, इसलिए आपका भाई आपके फायदे के लिए Telegram पे जान लगा देता है जान। जिन लोगों ने मेरा Telegram ज्वाइन किया ना बहुत ही फायदे में, आप सोच रहे होंगे अच्छा ऐसा क्या है वे, तो मेरी मत मानो, डिस्क्रिप्शन में जाओ, लिंक मिलेगी, ज्वाइन करो। तो चार मैचों मेरे साथ काम करना, आपको इतना फायदा होगा। आप यही बोलोगे पहले ज्वाइन क्यों नहीं किया, कोई बात नहीं, अगर आपको सभी मैचों में फायदे में रहना सोच लो, अगर फायदे में रहना तो बस ज्वाइन कर डालें। एक चीज़ का ध्यान रखें, फेक से सावधान। मेरे नाम पे ना बहुत ज़्यादा फेक Telegram चैनल बना लिए गए और आपको ही पता जब आप सही जगह आएंगे तभी सही सही फायदा भी होगा। तो सही जगह कैसे आएंगे, इधर उधर और कहीं से ज्वाइन ना करें, जो लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन में बस वहीं से मेरा Telegram ज्वाइन करें। दोस्तों अगर हम इस मैच की बात करें, रेंज क्रिकेट क्लब एडिनबर्ग में खेला जाएगा। इस मैदान पे इससे पहले टी ट्वेंटी के ग्यारह मैच खेलेगा, जिसमें से सात मैच में टारगेट डिफेंड हुआ और चार मैच में टारगेट चेंज हुआ। मतलब यहाँ के मैदान पे ज़्यादा मैचों में क्या होता है, टारगेट डिफेंड होता है। एवरेज स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का 172, एक सौ बहत्तर रन। टारगेट चेज की बात करें 168, एक सौ अड़सठ के नीचे स्कोर बनेगा तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट चेज हो सकता है। टारगेट डिफेंड की बात करें 184, एक सौ चौरासी प्लस स्कोर बनेगा तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट डिफेंड हो सकता है। 168 से 184 के बीच में टारगेट होगा, आप समझ जाना अब ये जो मामला है ना वो बराबरी का चेज भी हो सकता है और डिफेंड भी हो सकता है। दोस्तों यहाँ के मैदान पे ज़्यादातर जो मैच होते हैं वो मीडियम स्कोरिंग होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि यहाँ का जो पिच है वो ग्रोथ है, इसलिए न्यू बॉल से चार पाँच ओवर तक जो तेज गेंदबाज होते हैं ना उनको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलती है, तो रन बनाना थोड़ा सा मुश्किल होता है। लेकिन छः सात ओवर के बाद यहाँ का जो पिच होता है बैटिंग करना थोड़ा सा आसान हो जाता है, तो फिर रन भी बनते हैं, इसलिए जो मैच होते हैं ना वो थोड़ा सा मीडियम स्कोरिंग होते हैं। अगर हम आज के मैच की बात करें तो पावर प्ले में चालीस से पैंतालीस रन बन सकते हैं। ट्वेंटी ओवर की बात करें तो वन सिक्सटी फाइव से वन एट्टी के बीच में आपको टारगेट देखने को मिल सकता है। वहीं दोस्तों अगर हम यहाँ के मैदान पे दोनों टीमों की परफॉर्मेंस की बात करें तो स्कॉटलैंड ने आठ मैच खेला, आठ मैच में से बस दो मैच जीता, छह मैच हार गए। मतलब स्कॉटलैंड अपने घर में बढ़िया परफॉर्मेंस नहीं कर पा रहा, तभी तो यार आठ में से बस दो ही जीता। न्यूजीलैंड की बात करें तो यहाँ के मैदान पे पहली बार टी ट्वेंटी मैच खेलेगा, तो चलो जानते हैं कंडीशन के हिसाब से कौन सी टीम कंडीशन का फायदा उठा के जो मैच होगा उसे अपने नाम पे करेगी। तो अगर हम यहाँ पे स्कॉटलैंड की बात करें तो जो इनके तरफ से ओपन करते नजर आएंगे जॉर्ज मोसी और काइल कोटजर। अगर हम इन दोनों की बात करें तो काफी एक्सपीरियंस बल्लेबाज है और हमेशा स्कॉटलैंड के लिए बढ़िया बल्लेबाजी करते भी हैं। तीसरे नंबर पर माइकल जोन्स, नया लड़का है लेकिन टैलेंट की कोई कमी नहीं है, बढ़िया परफॉर्मेंस करता है, इसलिए इनको स्कॉटलैंड की टीम से खेलने का मौका मिल रहा है। मैथ्यू क्रॉस विकेट कीपर बल्लेबाज है। मैथ्यू क्रॉस की बात करें ये भी काफ़ी एक्सपीरियंस बल्लेबाज है और काफ़ी बढ़िया स्कॉटलैंड के लिए बल्लेबाजी करते हैं। ये पांचवें नंबर पर क्रेग वेलेस। क्रेग वेलेस की बात करें तो मतलब एक हिसाब से कह सकते हैं टैलेंटेड बल्लेबाज है, ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन मुझे लगता है कि आज के मैच में बढ़िया परफॉर्मेंस कर सकते हैं। छठवें नंबर पर रिची बेरिंगटन। रिची बेरिंगटन कप्तान है इस टीम के और रिची बेरिंगटन की बात करें तो बल्लेबाजी बढ़िया करते हैं और साथ में गेंदबाजी भी मतलब भर की कर लेते हैं, तो बढ़िया ऑलराउंडर बल्लेबाज हैं। उसके बाद यहाँ पे सातवें नंबर पर माइकल लीस्क। माइकल लीस्क की बात करें तो भाई साहब गेंदबाजी बहुत अच्छी करते हैं। आठवें नंबर पर कैलम मैकलीड गजब के गेंदबाज हैं। नौवें नंबर पर गेबिन मैन। गेबिन मैन की बात करें तो एक्सपीरियंस की कमी है, लेकिन टैलेंट बहुत है, कूट कूट के भरा। दसवें नंबर पर सफियान शरीफ। सफियान शरीफ की बात करें जो स्कॉटलैंड की गेंदबाजी है ना उसका जिम्मा संभाल के चलते हैं। ग्यारहवें नंबर पर मार्क वाट। मार्क वाट की बात करें तो मार्क वाट भी बहुत अच्छी गेंदबाजी करते हैं, सभी मैचों में स्कॉटलैंड के लिए बढ़िया परफॉर्मेंस करके देते हैं। वहीं न्यूजीलैंड की बात करें तो न्यूजीलैंड की तरफ से मार्टिन गुप्टिल और फिन एलन, ये दोनों ओपन करते नजर आएंगे। फिन एलन का आप सबको पता है तेज तर्रा शुरुआत करते हुए मार्टिन गुप्टिल समझदारी के साथ खेलते हैं। तीसरे नंबर पर डेन क्लीबर जो काफी गजब के बल्लेबाज हैं, जब से मौका मिला बढ़िया बल्लेबाजी कर रहे हैं। चौथे नंबर पर ग्लेन फिलिप्स, एक्सपीरियंस है टी ट्वेंटी के, बहुत अच्छे बल्लेबाज भी है। पांचवें नंबर पर डैरेल मिशेल। डैरेल मिशेल की बात करें भाई साहब न्यूजीलैंड के लिए जबरदस्त परफॉर्मेंस कर रहे हैं। छठवें नंबर पर जेम्स निशाम। जिमी निशाम की बात करें तो जिमी निशाम बहुत अच्छी बल्लेबाजी कर रहे हैं न्यूजीलैंड के। सातवें नंबर पर मिशेल ब्रेसवेल। मिशेल ब्रेसवेल की बात करें जब से न्यूजीलैंड के लिए खेल रहे हैं ना काफी जबरदस्त बल्लेबाजी कर रहे हैं। आठवें नंबर पर मिशेल सैटनर जो कि कप्तान हो गए। सैटनर की बात करें तो बल्लेबाजी भी कर सकते हो, गेंदबाजी तो किफायती करते ही करते हैं। नौवें नंबर पर जैकब डफी। जैकब डफी की बात करें तो जबरदस्त गेंदबाजी करें। दसवें नंबर पर I S Sodhi और ग्यारहवें नंबर पर लॉकी फर्ग्यूसन। I S Sodhi की बात करें तो जो स्पिन का जिम्मा है ना न्यूजीलैंड का वो I S Sodhi अपने कंधों पर चलते हैं। और लॉकी फर्ग्यूसन की बात करें ये तो रफ्तार के सौदागर है, आप सबको पता है। तो अगर हम यहाँ पे दोनों टीमों का कंपेरिजन करें ना तो कहीं ना कहीं जो न्यूजीलैंड की टीम है वो ज़्यादा मजबूत नजर आ रही है किससे, स्कॉटलैंड से। वहीं अगर हम इन दोनों टीमों के लास्ट सिक्स मैच की परफॉर्मेंस की बात करें तो स्कॉटलैंड ने लास्ट के सिक्स टी ट्वेंटी में बस दो मैच जीता, चार मैच हारा। मतलब जो इनकी कहानी है ना बहुत अच्छी नहीं चल रही। इस दौरान जो इनका बल्लेबाजी एवरेज है 153, एक सौ तिरपन, मतलब अच्छा नहीं है, तभी तो मैचेज हार रहे हैं। गेंदबाजी एवरेज की बात करें 8.34, ये थोड़ा सा बेहतर है। वहीं दोस्तों न्यूजीलैंड की बात करें तो न्यूजीलैंड ने लास्ट के सिक्स टी ट्वेंटी मैच में चार जीता, दो हारा, मतलब न्यूजीलैंड बढ़िया कर रहा है। इस दौरान जो इनका बल्लेबाजी एवरेज है 173, जो कि बढ़िया होता है। गेंदबाजी एवरेज की बात करें सेवन पॉइंट वन नाइन, ये भी बढ़िया है, तभी न्यूजीलैंड लास्ट के सिक्स मैच में चार मैच जीता है, बस दो मैच हारा है। तो अगर हम यहाँ पे दोनों टीमों का कंपेरिजन करें तो चाहे रिजल्ट की बात कर लो, चाहे बल्लेबाजी एवरेज की बात कर लो या फिर गेंदबाजी एवरेज की बात कर लो, हर जगह जो न्यूजीलैंड की टीम है ना वो स्कॉटलैंड से बेहतर नजर आ रही है। और अगर हम इन दोनों टीमों के हेड टू हेड Record की बात करें तो इससे पहले दो टी ट्वेंटी मैच खेले गए, किसके, न्यूजीलैंड और स्कॉटलैंड के बीच में, और दोनों ही मैच न्यूजीलैंड ने स्कॉटलैंड को हरा दिया। मतलब स्कॉटलैंड एक भी मैच नहीं जीत पाया न्यूजीलैंड से। तो आज के मैच में क्या होगा, चलो फाइनली अब हम ना यही जानते हैं, लेकिन उससे पहले भाई का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर डालो। तो सारी एनालिसिस करने के बाद क्रिकेट के नियमानुसार अगर हम इस मैच की बात करें, ये जो मैच है ना वो 25 और 75 है, 25 स्कॉटलैंड और 75 टीम न्यूजीलैंड। और दोस्तों मुझे भी ऐसा लगता है जो आज का ये मैच होगा ना, न्यूजीलैंड टीम अपने नाम पे कर सकती है। According to me this match will be win team New Zealand. लेकिन आपको पता है ना भाई साहब, ये क्रिकेट मैच है और क्रिकेट मैच में कभी भी कुछ भी हो सकता है। कोई प्लेयर इंजर्ड हो गया, किसी की तबीयत खराब हो गई, उस कंडीशन में क्या होता है, मैच विनर बदल सकता है। अगर ऐसा कुछ होता है ना तो मैच स्टार्ट होने के दो तीन घंटे पहले जो फाइनल prediction होती है ना वो मेरे टेलीग्राम पे मिल जाती है। तो मेरा टेलीग्राम आपके लिए ज्वाइन करना बहुत ही ज़रूरी है। जिन लोगों ने ज्वाइन किया बहुत ही फायदे में। आप सोच रहे होंगे अच्छा ऐसा क्या तेरे टेलीग्राम पे, तो मेरी मत मानो, डिस्क्रिप्शन में जाओ, लिंक मिलेगी, ज्वाइन करो। तो चार मैचों में मेरे साथ काम करना, आपको इतना फायदा होगा, आप यही बोलोगे पहले ज्वाइन क्यों नहीं किया। कोई बात नहीं, अभी कौन सा देर हो गई, सभी मैचों में आपको फायदे में रहना। सोच लो अगर फायदे में रहना तो बस ज्वाइन कर डालो। एक चीज़ का ध्यान रखना, फेक से सावधान। मेरे नाम पे ना बहुत ज़्यादा फेक टेलीग्राम चैनल बना लिया गया और आपको भी पता जब सही जगह आएंगे तभी सही सही फायदा भी होगा। तो सही जगह कैसे आएंगे, ना इधर ना उधर, और कहीं से ज्वाइन ना करें। क्या मेरा टेलीग्राम जो लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें, क्योंकि सही जगह आए तभी सही सही फायदा भी होगा। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले मैच की prediction के साथ। तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.